असलौब अलेकूम मेरा नाम सोरा अब्ध खान है और आग जंताय कैर्फु के पहले दिन के रिजल्ट सामने आने लगे है और अब को इस और घ्री आने लगा है तो इसको सब्वोर्ट कर रहे हैं और कुछ अबी भी ऐसे मुर्ख है हैं इसका मतलब यह नहीं है कि केरफू लगाया गया है तो यह आप से एक अपील करी गई है कि आप अपना प्रोटेक्शन खुद कर सकते हैं कि इसका हिलाज अभी नहीं है इसका सिर्फ एक हिलाज यही है कि आप सोशल डिस्टेंस को मेंटेन करके चलें ना कि आप जो गेदरिंग इखटा करें अपने एरियों में उनको थोड़ा सा कम करें आप अपने घर पर बैटें थोड़े दिन की बात है जो जो भी वाइरस है जब खतम हो जाब फिर से मिलें वैसे दो को जल्दी कीसी से नहीं मिलता लेकि जो लोग अभी इसका कुछ रूमर्स फैला रहे हैं कि आज एनर्सी के खिलाफ सबसे इंपॉर्टेंट चीज जिस मेसेज को इस वीडियो को बनाने की जो है और अगर आपको पसंद आए और आपको कुछ समझ में तो शेयर जरू कीजिए का किसी के हिल्प के लिए लोग ज इंट्ली के हालत क्या है किसी को बताने की जुरूत नहीं है और हाइली एड़वांस डेफल्प्त चो कंट्रीज इंट्ली वखंडे जिरूमनी ऌने इसको टैकल नहीं कर पार हैं महां हैं कि तो यहां पह तायारी इंडिया में कितनी है यह अप अच्छे τरह से जानते यहां यहां पे ना तो इतने hospitals हैं, ना तो इतनी facilities हैं, बस एक इसका एक यही इलाज है, कि हम इसकी सुरक्षा, अपनी सुरक्षा ऐसे ही कर सकते हैं, जो हमें आदेज दिये गए हैं। साथ में जो कुछ लोग हैं, जो मोधी भक्त हैं, कुछ भग हैं, जो मोधी विरोधी हैं। कोब्रा वाइरस का विनाश हो जाएगा। तो इससे क्या हैं, जो दूसरे लोग विरोधी हैं, वो मजाग बना रहे हैं, इसको हलके में इसलिए ले रहे हैं, क्योंकि वो अब लोग अपने अपने कमिट्मेंट को सॉरी, कमेंट्स करना शूर कर दी हैं लोग, कि इससे जो बजेंगी, जो तालियां बजेंगी, तो ये तालियां और ये जो तालियां जो भी किसी भी तरगा साउन क्रियेट किया जाएगा, वो सिर्व इसलिए हैं, कि जहां आप लोग, सब लोग अपनी हिवाज़त के लिए अपने घरों में आपको पैक कर आएगा है, आपको रहन नहीं आ सकते हैं, तो उनके लिए काम मत बढ़ा है, क्योंकि जो भी वो भी अपने जान को खतरे मरत के आपका इलाज करने के कोशिश कर रहे हैं, और ये वाइरस खतरनाग इसलिए है, कि इसका इलाज नहीं है, इसलिए, और बाकी जो इस वहम में है, कि मुझे कुछ नहीं होगा, मौत तो आनी है, तो आएगी, तो बेशक मौत आनी है, तो आएगी, हर किसी दर्म का बंदा, किसी एक इश्वर के लिए, किसी एक ऐसे शक्ति को जो आदरिश है, जिसको किसी नहीं देखा है, वो अल्ला, इश्वर, भगवान, जीज़र, जिसके नाम से भी मानता, उसको मनाने के लिए लगा रहता है और लगा है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि उन्होंने यह बोला है कि तुम जहर रोटी खालो साहनेट जावल खालो घर पे सीडिया है सीडियो सम्मद उतो हो सीधे छट से खूदो नीच उतर आओगे इसका यह मतलब तो नहीं है तो आपको आप खाना खाते हो आपके पास अकल है आप टेक्टी नहीं खाते हो तो आप जो उट पटान खरकते करोगे तो आपके पास हर च च्ठ से उतरो, सीडियो से मतं उतरो तो अकल भी आपके पास है तो मौत आईगी लेकिन अगर जानमुछ के लानी है आपको तो आप उसकी कोशिश क्यों करता है, और पिर यह वो लोग ही सवाल कर रहे हैं, प्र यह वो लोग ही विरोध कर रहे हैं, जिन को ना तो घर की जि कर रहे हैं जो बहुत जरूरी कोई एमर्जनसी है तो आप निकले अपने आज पास के लोगों को सपोर्ट भी करें अगर उनको किसी चीज की जरूरत है और आपको लगता है कि आप उनकी नीड को फुल्फिल कर सकते हो तो जरूर करें दूसरे के काम आए ये वो समय है जहां पर हम एक दूसरे को सपोर्ट करके इस चीज का खात्मा कर सकते हैं क्योंकि अपने पास तैयारिया थोड़ी कम है और ये जो पांच बच के पांच मट पे एक साउंड करेंड करने का जो रिक्वेस्ट की गई है तो उसका मतलब यह है कि सब उनका एप्रिशेट करना है उनक अगर यह आगे इन्हेंस होता है अगर इसको आगे और भी अप्लाई करना पड़ा तो कम सकम पब्लिक पैनिक नहीं होगी यह उस वज़े से किया गया तो चीजों को गलत मत फैलाएं अगर आप अच्छे काम नहीं कर सकते तो बुरे काम करके और गंद मत फैलाएं तो आप इस वीडियो के जरीए किसी को किसी की इमोशन्स को या किसी को तकलीफ देने का इंटेंशन नहीं है बस एक छोटी से आप से रिक्वेस्ट है कि जनतागे को सपोर्ट करें कि अगर आप अगर अपनों से प्यार करते हैं तो आप इस चीज़ को समझेंगे थैंक यू